हेलो एवरीवन, होप आप सब लोग अच्छे होंगे। लास्ट क्लास में जब हमने लिया था, लास्ट टॉपिक जो हमने इसका पार्ट वन किया था FINANCIALMANAGEMENT का, उसमें हमने देखा था FINANCIALMANAGEMENT होता क्या है, उसके डेफिनेशन के बारे में देखा था, फाइनेंशियल डिसीजन कितने तरीके के होते हैं। तो आज उन्हीं डिसीजंस को जो फाइनेंशियल डिसीजन में देखे थे, तीन तरीके के, इन्वेस्टमेंट, फाइनेंसिंग और डिविडेंड डिसीजन, आज उनको डिटेल में करते हैं। हम देखते हैं कि ये होते क्या हैं, कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो उनको अफेक्ट करते हैं। ये चीज़ें बहुत प्रॉब्लम्स करती है स्टूडेंट्स को, तो आज इनको हम डिटेल में करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इन्वेस्टमेंट डिसीजन से। तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन पे आते हैं अगर हम, तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन होता क्या है? Investment decision relates to how the funds are invested in different assets so that the firm is able to earn highest possible return on investment. तो मैं बोलूँ कि इन्वेस्टमेंट डिसीजन होता है वो किससे रिलेटेड होता है कि फर्म किस तरीके से अपने पैसों को इन्वेस्ट करे, किस तरीके से पैसे को इन्वेस्ट करे। इन्वेस्ट से मतलब है इन्वेस्टमेंट। अब वो इन्वेस्ट कहाँ करेगी? एसेट्स में करेगी, ठीक है। तो उसको highest possible return on investment मिले। क्या मिले? Highest possible return on investment, मतलब अपने इन्वेस्टमेंट पे उसको मैक्सिमम रिटर्न मिले। तो जब वो इन्वेस्टमेंट करेगी तो दो तरीके से कर सकती है, एक तो कर सकती है लॉन्ग टर्म एसेट्स में, एक कर सकती है शॉर्ट टर्म एसेट्स में, ठीक है। एक कर सकती है लॉन्ग टर्म एसेट्स में, एक टर्म एक कर सकती है शॉर्ट टर्म एसेट्स में। जब वो लॉन्ग टर्म एसेट्स में करती है उसको हम बोलते हैं फिक्स्ड कैपिटल, और जो शॉर्ट टर्म में करती है उसको हम बोलते हैं वर्किंग कैपिटल। हमने देखा था लास्ट क्लास में भी, हमने जब हमने लास्ट पार्ट किया था इसका, तो हमने देखा था जो लॉन्ग टर्म एसेट्स थे हमने उसमें अंदर पढ़ा था कैपिटल बजटिंग। क्या पढ़ा था? कैपिटल बजटिंग। और वर्किंग कैपिटल तो हमने देखा ही था, ठीक है। तो the decisions involves allocation of funds to different projects और assets with long term implication of business, ठीक है। जो लॉन्ग टर्म होते हैं वो किस लिए होते हैं? लॉन्ग टर्म इंप्लीकेशन के लिए होते हैं। मतलब उन चीज़ों में हम पैसा लगाते हैं, उन प्रोजेक्ट में या फिर एसेट्स में हम पैसा लगाते हैं जो लॉन्ग टर्म के होते हैं, जो किसके होते हैं? लॉन्ग टर्म के, उसको हम बोलते हैं लॉन्ग टर्म डिसीजंस, ठीक है। Long term decision, investment decision. अब मैं इसके एग्जांपल की बात करूँ, जैसे मैं बोलूँ कि हम कोई न्यू फिक्स्ड एसेट वो कर रहे हैं, परचेज कर रहे हैं, जैसे क्या plant, land and building purchase कर रहे हैं, ठीक है, या फिर अपनी कोई न्यू ब्रांच खोल रहे हैं, या फिर न्यू प्रोडक्ट लाइन खोल रहे हैं, प्रोडक्ट की लाइन खोल रहे हैं, ठीक है। हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एडवांस टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन में, डेवलपमेंट प्रोग्राम कर रहे हैं, ये सब क्या है? इन्वेस्टमेंट है। किसमें? फिक्स्ड फिक्स्ड एसेट्स में, ठीक है। तो since investment in fixed long term assets is called fixed capital, ठीक है। uh, इसको इसलिए क्या बोला जाता है? फिक्स्ड कैपिटल भी बोला जाता है। Therefore this is also called management of fixed capital, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं? management ऑफ फिक्स्ड कैपिटल के, ना, के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो जो डिसीजंस होते हैं जो किससे रिलेटेड होते हैं? फिक्स्ड एसेट्स से रिलेटेड होते हैं, उसको हम कैपिटल बजटिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? कैपिटल बजटिंग। इसको हम किस नाम से जानते हैं? कैपिटल बजटिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसको ध्यान देना, इसको हम बोलते हैं कैपिटल बजटिंग डिसीजंस, ठीक है। अब अगली चीज़ हम बात बात करते हैं, दूसरा आते हैं short term. Short term decisions कौन से होते हैं? वर्किंग कैपिटल डिसीजन, ठीक है, जो डे टू डे लाइफ को अफेक्ट करते हैं, जैसे क्या कैश हो गया, डेटर्स, इन्वेंट्रीज, ये सब क्या होते हैं? शॉर्ट टर्म उसमें आ जाते हैं, इसको हम वर्किंग कैपिटल डिसीजन भी बोलते हैं। अब ये जो हमारे जो डिसीजन होते हैं डे टू डे लाइफ को, बिजनेस को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। The decisions affect the liquidity as well as profitability of a business because of short term assets are more liquid but less profitable. ये क्या करते हैं? हमारे डे टू डे लाइफ को अफेक्ट करते हैं, इसलिए क्या होता है? लिक्विडिटी होती है इनमें, प्रॉफिटेबिलिटी होती है इसमें, ये सब होती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि फैक्टर्स अफेक्टिंग इन्वेस्टमेंट डिसीजन। अब इसको समझने से पहले हम ये देखते हैं कि फैक्टर्स अफेक्टिंग का मतलब क्या है, मतलब ऐसा क्या होता है, कौन से फैक्टर होते हैं जो इन्वेस्टमेंट डिसीजन को अफेक्ट करते हैं। तो उससे पहले हम समझते हैं फैक्टर अफेक्टिंग क्या है। अब जैसे मान लो मैं एक एग्जांपल देता हूँ छोटा सा, कि हम लोगों ने कहीं घूमने जाना है, ठीक है। अब हम कहीं घूमने जा रहे हैं तो कौन-कौन से फैक्टर हैं जिसको अफेक्ट करेंगे। जैसे मैं बोलूँ, अ, जाना है तो या तो नहीं जाना है या फिर जाना है, दो ही चीज़ें पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर हमें कहीं जाना है या तो वहाँ नहीं जाना है या फिर जाना है। अगर हमें वहाँ नहीं जाना तो उसके क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं, जैसे या तो हमारे, अ, पेरेंट्स अलाउ नहीं करेंगे, ठीक है, या फिर वो तुम्हें जगह पसंद नहीं है, ठीक है, या फिर क्या, या फिर वो जगह कॉस्टली है तो तुम इसलिए वहाँ नहीं जाना चाह रहे हो, ठीक है, और तुम वहाँ जाना चाहोगे तो उसके क्या क्या रीज़न हो सकते हैं, ठीक है, तुम्हारे फ्रेंड्स तुम्हें वो कर रहे, इनिशिएट कर रहे कि चलो चलो, ठीक है। दूसरा क्या हो सकता है कि वो जगह बहुत अच्छी है, हाइजेनिक है, ठीक है। तीसरा क्या हो सकता है कि तुम, अ, एक ऐसे पर्सन हो जो घूमना वगैरह पसंद करते हो, तो तुम चाहे तुम वहाँ पे कैसा कॉस्टली हो, महँगा हो, कुछ उससे कुछ मतलब सस्ता हो, कुछ से तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ेगा, तुम जाओगे जाओगे। ये होते हैं कुछ फैक्टर्स जो अफेक्ट करते हैं किसी चीज़ को, ठीक है। तो ऐसे कौन-कौन से फैक्टर होते हैं जो इन्वेस्टमेंट को अफेक्ट करते हैं, मतलब इन्वेस्टमेंट डिसीजन को अफेक्ट करते हैं। अब हमने देखा जो इन्वेस्टमेंट डिसीजन होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक होता है कैपिटल बजटिंग डिसीजन, एक होता है working capital decision. Capital budgeting मतलब जब हम फिक्स्ड एसेट्स में डिसीजन लेते हैं, और वर्किंग कैपिटल मतलब जब हम करंट एसेट्स या फिर शॉर्ट टर्म एसेट्स में डिसीजन लेते हैं। तो बेसिकली अगर मैं कैपिटल बजटिंग की बात करता हूँ पहले, जो कैपिटल बजटिंग डिसीजन होते हैं उसका जो पहला फैक्टर है जो उसको अफेक्ट करता है, मतलब लॉन्ग टर्म एसेट्स में मेरे को इन्वेस्ट करना है या नहीं करना, किस किस रीजन से मैं उस पर करूँगा या नहीं करूँगा। पहला रीजन क्या हो सकता है, cash flow of the project, मतलब प्रोजेक्ट से हमें कितना कैश फ्लो हो रहा है। पहला पॉइंट क्या है, cash flow of the project. जैसे मैं बोलूँ availability of the fund exercise significant influence on investment decision, मतलब हम पे कितना पै-, पैसा पड़ा हुआ है, हमारे पास कितना पैसा अवेलेबल है, ये किस पे इफेक्ट डालेगा, हमारे इन्वेस्टमेंट डिसीजन पे भी इफेक्ट डालेगा, ठीक है। अब मैं बोलूँ कि when a company huge, uh, invest huge amount of fund in some project, it expend regular amount of cash flow in the project, ठीक है। तो बेसिकली हुआ क्या, अगर कोई कंपनी किसी, uh, uh, किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रही है तो क्या करती है, वो एक्सपेक्ट करती है कि हमें यहाँ से खूब सारा पैसे का इनफ्लो मिलेगा, मतलब हमें यहाँ से पैसा भी मिलेगा। मगर क्या होता है कि, अ, कंपनी को जो टाइमिंग होता है कैश फ्लो का, <clears throat> जैसे मान लो कि कंपनी ने आज पैसा कहीं इन्वेस्ट कर दिया, अगर वो पैसा वो कहीं और इन्वेस्ट करती, मान लो एग्जांपल के लिए, तो उसको वहाँ से भी रिटर्न मिलता, ऑब्वियसली बातें मिलता कहीं और करके भी। तो जो टाइमिंग है, मान लो कि इस कंपनी ने जो आज प्रोजेक्ट ए में पैसा लगाया, वो उसको इन-, वो उसको रिटर्न तो देगा, क्या देगा, रिटर्न तो देगा, मगर रिटर्न देगा लॉन्ग टाइम में। और ऐसे ही अगर वो पैसे उस पैसे को कहीं प्रोजेक्ट बी में लगाती, वो उसको रिटर्न देता, मगर कम देता, मगर रेगुलर देता। रिटर्न कैसे देता, रेगुलर देता। तो कंपनी किसको, अ, ऑब्वियसली बात है किसको वो करती, प्रेफर करती सेकंड वाले को, जिसमें क्या होता है कि कैश का फ्लो तो मिलेगा, छोटा मिलेगा, मगर कैसा मिलेगा, रेगुलर मिलेगा, स्मॉल कैश मिलेगा मगर रेगुलर मिलेगा। ऑब्वियसली बात है हम कौन से <clears throat> project को प्रेफर करेंगे जो हमें लंबे समय, मतलब पैसा ज़्यादा देगा या लंबे समय में देगा, या फिर उसको करेंगे जो हमें पैसा कम देगा और रेगुलर देगा। ऑब्वियसली बात है रेगुलर वाले को करेंगे, ठीक है। क्यों, हम, हम ऑब्वियसली बात है हम रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, ठीक है। तो पहला कौन सा फैक्टर है जो हमारे कैपिटल बजटिंग डिसीजन को या फिर, अ, fixed, fixed capital, अ, fixed capital या फिर लॉन्ग टर्म एसेट्स को हमारे जो अफेक्ट कर रहा है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन को अफेक्ट कर रहा है, वो क्या है, cash flow of the project. ऐसा प्रोजेक्ट जहाँ से हमें क्या मिले, पैसा कम मिले कोई बात नहीं, मगर रेगुलर मिले, ऐसे प्रोजेक्ट को हम क्या करेंगे, प्रेफर करेंगे, ठीक है। पैसा ज़्यादा मिले या लंबे समय में मिले, उस समय वो हमारे लिए क्या होगा, वो हम उसको प्रेफर नहीं करेंगे। किसको करेंगे, पैसा कम मिले मगर कैसा मिले, रेगुलर मिलता रहे, ठीक है। तो ये हमारा होता है पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ऑब्वियसली बात है रेट ऑफ रिटर्न। हम किसी प्रोजेक्ट को क्यों प्रेफर करेंगे, अब जब हमें वहाँ से रिटर्न ज़्यादा मिलेगा। अब जैसे मैं बोलूँ कि कोई प्रोजेक्ट है एक्स, एक्स और वाई, ठीक है, दो प्रोजेक्ट है एक्स और वाई, एक प्रोजेक्ट से मेरे को रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है, मान लो कि मैंने इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, वहाँ से मेरे को twelve percent rate of return मिल रहा है। दूसरा मैंने इन्वेस्टमेंट किया, वहाँ से मेरे को टेन परसेंट मिल रहा है, तो ऑब्वियसली बात है मैं किसको प्रेफर करूँगा, ट्वेल्व परसेंट वाले को करूँगा, ठीक है, मेरे को रिटर्न ज़्यादा मिल रहा है, ठीक है। एक फैक्टर ये होता है जो किसको अफेक्ट करता है, हमारे लॉन्ग टर्म कैपिटल डिसीजन को और इन्वेस्टमेंट डिसीजन को अफेक्ट करता है। तीसरा इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया इन्वॉल्व। अब ये क्या होता है, मान लो कि <clears throat> the decisions to invest in a particular project involves a number of calculations regarding the amount of investment. मतलब बहुत सारी कैलकुलेशन होती है अगर किसी प्रोजेक्ट में कि हमें क्या करना है, कि कितना इन्वेस्टमेंट करना है, इंटरेस्ट रेट कितना है, कैश फ्लो कितना है, वहाँ से रिटर्न कितना मिलेगा। जब यहाँ पे बहुत सारी कैलकुलेशन आती है, हम उसको प्रेफर ना करके किसको प्रेफर करते हैं, इसमें कैलकुलेशन क्या होती है, कम होती है, ठीक है। यही है तीसरा फैक्टर क्या होता है, जिसमें कैलकुलेशन ज़्यादा होती हैं उसको हम प्रेफर ना करके किसको प्रेफर करते हैं, उसको करते हैं इसमें कैलकुलेशन कम होते हैं। किस चीज़ के लिए कैलकुलेशन, इन्वेस्टमेंट को लेके, ठीक है, रिटर्न को लेके, इंटरेस्ट रेट को लेके, कैश फ्लो को लेके, इन सब के कैलकुलेशन जहाँ पे कम हो जाए उसको प्रेफर करते हैं। ये होता है एक, ये कौन से फैक्टर हैं जो हमारे कैपिटल बजटिंग डिसीजन को अफेक्ट करते हैं। अब दूसरा जो हमारे वर्किंग कैपिटल को अफेक्ट करते हैं, मतलब शॉर्ट टर्म हमारे जो अफेक्ट करते हैं। जैसे पहला क्या होगा, nature of business. Nature of business का मेरा मतलब है यहाँ पे कि मान लो कि हमारा बिजनेस कैसा है, <clears throat> दो तरीके के बिजनेस हैं, एक है रिटेल बिजनेस, एक है मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस। अब जो रिटेल बिजनेस है वहाँ पे पैसों की ज़रूरत क्या पड़ती है, कम पड़ती है। मतलब हमें क्या करना है, सामान खरी-, हमारे पास सामान आया हमने बेच दिया, सामान आया हमने बेच दिया। मगर मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है, हम उसको मैन्युफैक्चर करते हैं फिर बेचते हैं, मैन्युफैक्चर करके फिर होलसेलर को देते हैं, होलसेलर फिर रिटेलर को देता है। अब क्या होता है, अगर हमारा बिजनेस किस तरीके का है, मैनुफ-, मैन्युफैक् उसका रिटेलिंग का है, तो रिटेलिंग का है तो हमारे पास क्या है, पैसों की रिक्वायरमेंट क्या होती है, कम होती है, हमें उतना पैसों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। और दूसरी अगर मैं बात करूँ, अ, किसकी, मैन्युफैक्चरिंग की, तो मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है, हमें वर्किंग कैपिटल की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है, मतलब पैसे की ज़रूरत क्या होती है, बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो पहला फैक्टर क्या है जो किसको अफेक्ट करता है, जो इसको अफेक्ट करता है कैपिटल वर्किंग कैपिटल डिसीजन को, वो क्या है, नेचर ऑफ बिजनेस। दूसरा, दूसरा फैक्टर क्या है जो हमारे वर्किंग कैपिटल, अ, डिसीजन को अफेक्ट करता है, वो है बिजनेस साइकिल फ्लक्चुएशंस। अब बिजनेस साइकिल फ्लक्चुएशन से मेरा मतलब यहाँ पे क्या है कि हमारा बि-, जो हमारे बिजनेस के साइकिल्स में फ्लक्चुएशंस क्या क्या होती है, या तो क्या होता है, इन्फ्लेशन होगा या फिर डिफ्लेशन होगा। देखो अब इन्फ्लेशन के केस में क्या होता है, लोगों के पास पैसा बहुत ज़्यादा हो जाता है, मार्केट के अंदर पैसा क्या होता है, ज़्यादा हो जाता है। अब जब मार्केट में पैसा ज़्यादा हो जाएगा तो लोग क्या करेंगे, डिमांड ज़्यादा करेंगे, ऑब्वियसली बात है डिमांड ज़्यादा करेंगे। अब जब डिमांड ज़्यादा करेंगे तो हमारे पास, अ, सामान बनाने की क्षमता, मतलब, अ, हमारे पास, अ, इन्वेंट्री ज़्यादा होनी चाहिए, तभी तो हम सामान उनकी डिमांड को फुलफिल कर पाएंगे। तो उस केस में क्या होता है, उस केस में क्या होता है हमारे पास वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है इन्फ्लेशन के केस में। और डिफ्लेशन के केस में बात करूँ मतलब मार्केट में पैसा ही नहीं है। अब जब मार्केट में पैसा नहीं तो लोग डिमांड कम करेंगे, डिमांड कम करेंगे तो हमें हमें इन्वेंट्रीज की ज़रूरत भी कम है, सामान कम बनाना पड़ेगा, सामान कम बनाना पड़ेगा तो हमें वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट भी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। ये होता है एक फैक्टर जो इसको अफेक्ट करता है। तीसरा मार्केट कॉम्पिटिटिवनेस, मार्केट कैसा है, मार्केट में कॉम्पिटिशन कैसा है। देखो परफेक्ट कॉम्पिटिशन के अंदर क्या होता है, दो तरीके के कॉम्पिटिशन लिया मैंने, परफेक्ट कॉम्पिटिशन लिया, एक मोनोपोली लिया। सबको पता है परफेक्ट कॉम्पिटिशन क्या होता है, जहाँ पे <clears throat> पूरा परफेक्ट कंपटीशन होता है और मार्केट के अंदर। और इसके अंदर जैसे मैं एग्जांपल की बात करूँ कि ऐसा होता है कि मान लो जैसे परफेक्ट कंपटीशन में यह हुआ कि तो परफेक्ट कंपटीशन में ऐसा होता है कि वर्किंग कैपिटल को देख रहे हैं हम, परफेक्ट कंपटीशन में ऐसा होता है कि लोगों ने जो बोला हमें उनको प्राइस देना पड़ेगा, ठीक है, लोगों ने जो बोला हमें उनको प्राइस देना पड़ेगा। अब इसमें क्या होता है कि जितनी हमारे पास डिमांड आएगी उतने हमें फुलफिल करने के सप्लाई की ज़रूरत भी पड़ेगी, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है <clears throat> हमें जो वर्किंग कैपिटल की नीड होती है ज़्यादा होती है, वर्किंग कैपिटल की नीड क्या होती है, ज़्यादा होती है। और दूसरी तरफ मैं बात करूँ, एक होता है मोनोपोली कंपटीशन। मोनोपोली में क्या होता है कि मालिक एक ही मालिक होता है, अब वो जितना बनाना चाहे बनाएगा, जितना सेल करना चाहे करेगा। अब उसको क्या होता है, वर्किंग कैपिटल की ज़रूरत क्या पड़ती है, कम पड़ती है, ठीक है, मतलब कि उसके पास पैसों की ज़रूरत क्या होती है, उसको कम पड़ती है। ये ये कुछ फैक्टर जो उसको अफेक्ट करते हैं किसको, हमारे इन्वेस्टमेंट डिसीजन को। पहला हमने देखा कैपिटल बजटिंग डिसीजन, दूसरा हमने देखा वर्किंग कैपिटल डिसीजन, ठीक है। ये फैक्टर्स होते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में ज़रूर आते हैं। कौन से फैक्टर होते हैं जो हमारे इनको अफेक्ट करते हैं, पहला कैपिटल बजटिंग डिसीजन को, दूसरा वर्किंग कैपिटल डिसीजन को, ठीक है। आगे देखते हैं, जो हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट डिसीजन है वो होता है फाइनेंसिंग डिसीजन, ठीक है, फाइनेंसिंग डिसीजन। अब इसके अंदर क्या होता है, जो finance मैनेजर होता है वो क्या डिसाइड करता है कि सोर्स ऑफ finance क्या होगा, मतलब हम पैसा बिजनेस के अंदर लेके कहाँ से आएंगे। अब हम सब जानते हैं पैसा बिजनेस में लाने के दो तरीके हैं, एक होता है शेयर होल्डर्स फंड, एक होता है बोरोड फंड। एक कौन सा होता है शेयर होल्डर फंड, एक होता है बोरोड फंड। अब शेयर होल्डर फंड के अंदर क्या आता है, इक्विटी शेयर्स आते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स आते हैं। और बोरोड फंड के अंदर क्या आ जाएगा, डेबेंचर आ जाएगा, लोन्स आ जाएंगे और पब्लिक डिपॉजिट आ जाएगा, ठीक है। क्या आएगा, पब्लिक डिपॉजिट। आप देखो जो शेयर होल्डर फंड होते हैं उसके अंदर क्या होता है, हमें डिविडेंड पेमेंट और जो उनका प्रिंसिपल अमाउंट होता है उसकी वापस करने का कोई कंपलसरी रिक्वायरमेंट नहीं होता, मतलब वो हमारी मर्जी, हम करना चाहें तो करेंगे, नहीं करना चाहे तो नहीं करेंगे, ठीक है। किसकी बात कर रहा हूँ, शेयर होल्डर फंड के अंदर डिविडेंड पेमेंट और प्रिंसिपल की रिपेमेंट की कोई कंपलसरी रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है, नॉट कंपलसरी होता है। मगर बोरोड फंड के अंदर ऐसा नहीं है, हमें इंटरेस्ट पेमेंट और प्रिंसिपल दोनों हमें क्या करने होते हैं, रिपेमेंट करने ही करने होते हैं, मैंडेटरी होता है, ठीक है। हर साल के एंड में मतलब क्या हमें इंटरेस्ट पेमेंट करना ही है, और एट द एंड जब वो ख़त्म हो जाए, मतलब उसका टेन्योर खत्म हो जाए, हमें उसका प्रिंसिपल भी रिपेमेंट करना है अलॉन्ग विद इंटरेस्ट, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं बोलूँ कि जो शेयर होल्डर फंड होता है उसमें हमारे लिए कोई रिस्क इन्वॉल्व नहीं होता। मतलब अगर मैं एज अ बिजनेस मैन देखूँ तो अगर मैं शेयर होल्डर फंड, शेयर होल्डर मतलब शेयर्स इशू करके पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूँ बिजनेस में अपने, तो वहाँ पे मेरे को कोई भी रिस्क इन्वॉल्व नहीं है। क्यों? क्योंकि कोई डिविडेंड ही नहीं देना है, जरूरी नहीं है देने के लिए, ठीक है, और प्रिंसिपल भी जरूरी नहीं है रिपे करना है। मगर बोरोड फंड की मैं बात करूँ, यहाँ पे रिस्क इन्वॉल्व होता है, ठीक है, क्योंकि मेरे को इंटरेस्ट भी देना है और मेरे को प्रिंसिपल भी चुकाना है एट द एंड, ठीक है। अब मैं बात कर रहा हूँ कि एक फर्म है, एक फर्म कैसे बनी है, उसमें टोटल कैपिटल क्या है। मान लो एग्जांपल ले रहा हूँ मैं, टोटल कैपिटल क्या होता है, हंड्रेड होता है। फर्म का टोटल कैपिटल कितना है, हंड्रेड है। अब टोटल कैपिटल किन किन चीज़ों से बना सकता है कि शेयर से बना सकता है, डेबेंचर से बना सकता है। किससे बना सकता है, शेयर से और डेबेंचर से। अब एग्जांपल ले रहे हैं, मान लो पचास उसमें शेयर है, पचास उसमें डेबेंचर है, ठीक है, या फिर चालीस उसमें शेयर है, साठ उसमें डेबेंचर है, या फिर सत्तर शेयर है, तीस डेबेंचर है, या फिर नब्बे शेयर है, दस डेबेंचर है। अब ये रेशियो और प्रोपोर्शन, रेशियो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, ये रेशियो कुछ भी हो सकता है। अब वो एक finance मैनेजर को डिसाइड करना है कि किस रेशियो में उसको क्या रखना है, अपने टोटल कैपिटल रखना है कि हमारे जो शेयर होल्डर है उनको मैक्सिमम रिटर्न मिले, ठीक है, क्या मिले उनको, मैक्सिमम रिटर्न। अगर वो इसको ज़्यादा रखेगा तो इनको रिटर्न कम मिलेगा। ऑब्वियसली बात है, जब डेबेंचर ज़्यादा होंगे, शेयर होल्डर शेयर्स कम होंगे, तो पहले इंटरेस्ट किसको देना पड़ेगा, इनको देना पड़ेगा, तो इनको रिटर्न क्या मिलेगा, कम मिलेगा। अब वो इसको ज़्यादा रखेगा तो ऑब्वियसली बात है क्या होगा, इनको पहले डिविडेंड देना पड़ेगा, ठीक है, मतलब थोड़ा इनको इंटरेस्ट के फॉर्म में कम देना है, बाकी जो बचा सारा क्या देना है, डिविडेंड देना है। तो एक ये finance मैनेजर के ऊपर होता है, उसको डिसाइड करना है। अब कौन कौन से फैक्टर होते हैं इसके अंदर भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आएगी, कौन कौन से फैक्टर होते हैं जिसको अफेक्ट करेंगे, किसको, फाइनेंसिंग डिसीजन को, ठीक है। अब फाइनेंसिंग डिसीजन को फैक्टर जो अफेक्ट करेंगे, मतलब किन कौन कौन से ऐसे रीज़न है कि जिसकी वजह से वो इस डिसीजन को लेगा या नहीं लेगा, मतलब कि कौन कौन से ऐसे रीज़न है कि वो किस रीज़न से वो share holder share holders funds को लेगा या फिर बोरोड फंड को लेगा। जैसे पहला कॉस्ट, ऑब्वियसली बात है कॉस्ट अगर किसी चीज़ की ज़्यादा है हम उसको नहीं लेंगे, ठीक है। अगर मान लो कि मेरे को शेयर होल्डर फंड लेना है, मेरे को शेयर इशू करके पैसा लेने में मेरे को कॉस्ट ज़्यादा लग रही है, अगर मेरे को कॉस्ट ज़्यादा लग रही है तो मैं ऑब्वियसली बात है उनको नहीं लूँगा, मतलब नहीं इशू करूँगा, ठीक है। और मैं अगर ऐसे ही मैं बोरोड फंड की बात करूँ, अगर मेरे को बोरोड फंड करने में पैसा ज़्यादा लग रहा है, कॉस्ट ज़्यादा लग रही है, तो मैं उनको इशू, मतलब उनको इशू करके पैसा नहीं रेज करूँगा, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, पहला फैक्टर क्या है जिसको इफेक्ट करेगा, कॉस्ट। दूसरा रिस्क। हर कोई ऐसा कोई भी वो नहीं है हमारे पास अल्टरनेटिव नहीं है जहाँ पर रिस्क इन्वॉल्व ना हो, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत रिस्क हर किसी में इन्वॉल्व होता है, ठीक है। अब चाहे मैं शेयर होल्डर फंड की बात करूँ या बोरोड फंड की बात करूँ, रिस्क थोड़ा थोड़ा सा में होता है, ठीक है। अब रिस्क की बात अगर मैं करूँ तो जहाँ पे मुझे ज़्यादा रिस्क होगा मैं उसको उसको रेस, वहाँ से पैसा रेस नहीं करूँगा। जैसे मैं शेयर होल्डर फंड की बात करूँ, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, रिस्क कम, हमने देखा वहाँ पे रिस्क नहीं होता, नो रिस्क होता है एक तरीके का, ठीक है, क्योंकि हमें कोई कंपलसरी पेमेंट नहीं होती, मतलब कंपलसरी रिक्वायरमेंट नहीं होती डिविडेंड पेमेंट की या फिर प्रिंसिपल की, तो वो ऑब्वियसली बात मैं किसको प्रेफर करूँगा रिस्क के अकॉर्डिंग, शेयर होल्डर फंड को करूँगा और बोरोड फंड को नहीं करूँगा, ठीक है। तीसरा फ्लोटेशन कॉस्ट की मैं बात करूँ, फ्लोटेशन कॉस्ट अब क्या होता है, देखो पहले फ्लोटेशन कॉस्ट समझते हैं। फ्लोटेशन कॉस्ट एक ऐसी कॉस्ट होती है, जैसे मान लो कि मैंने कुछ भी रेस किया, मान लो मैं शेयर होल्डर फंड कर, शेयर, शेयर्स रेस करके पैसा इशू कर रहा हूँ या फिर डेबेंचर इशू करके पैसा रेस कर रहा हूँ, तो मेरे को कुछ ना कुछ वहाँ पे कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी। जैसे कॉस्ट क्या हो सकती है, जैसे प्रोस्पेक्टस इशू करने की, ब्रोकरेज कमीशन, ब्रोकर की कमीशन देने की, ठीक है, सिक्योरिटी इशू करूँगा तो ब्रोकर को कमीशन देना पड़ेगा, और क्या हो सकता है अंडर राइटर फीस वगैरह, ठीक है, ये सब जो कॉस्ट होती है वो सब क्या होती है, फ्लोटेशन कॉस्ट होती है। मतलब पैसा रेस करते वक्त जो कॉस्ट हमारी होती है उसको हम फ्लोटेशन कॉस्ट बोलते हैं। अब हर एक मैनेजर चाहता है कि उसकी फ्लोटेशन कॉस्ट क्या हो, मिनिमम हो, तो वो उस प्रपोजल को चूज़ करेगा जहाँ पे उसकी फ्लोटेशन कॉस्ट क्या होगी, मिनिमम होगी। मतलब ऐसा शेयर, ऐसा वो सुन, ऐसा वो चीज़ चुनेगा, मतलब ऐसा रेशियो चुनेगा, पर्टिकुलर रेशियो चुनेगा जहाँ पे उसको ये फ्लोटेशन कॉस्ट क्या हो, कम से कम हो, ठीक है। तीसरा फैक्टर ये। चौथा कैश फ्लो पोजीशन।
अब क्या होता है, the cash flow position of also helps in selecting the security with smooth and steady cash flow. अगर हमारा कैश फ्लो कैसा होगा, स्मूथ और स्टडी होगा, मतलब कंपनी के अंदर पैसा आराम से आ रहा है या फिर जा रहा है, तो companies can easily afford borrowed fund securities when the companies have shortage of cash flow. ठीक है, अ, जब क्या होता है कंपनी के पास पैसा ज़्यादा होता है तो क्या करेगी, बोरोड फंड को चुनेगी। क्यों? क्योंकि कंपनी को एट the end interest भी देना होता है। ठीक है, जब कंपनी की कैश फ्लो पोजीशन अच्छी है तो क्या इसको चुनेगी, बोरोड फंड को चुनेगी। क्यों चुनेगी? क्योंकि उसको क्या करना पड़ता है, इंटरेस्ट पेमेंट और प्रिंसिपल की पेमेंट करनी होती है एंड में। ठीक है, तो किसको चुनेगी, बोरोड फंड को। मगर जब उसकी कैश फ्लो पोजीशन अच्छी नहीं हो, किसको चुनेगी, वो चुनेगी शेयर होल्डर्स फंड को। क्यों? क्योंकि वहाँ पे डिविडेंड पेमेंट और प्रिंसिपल अमाउंट की रिपेमेंट करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती है। दूसरा मतलब उसके बाद चौथ पाँचवा पॉइंट है हमारा कंट्रोल कंसिडरेशंस। ठीक है, अब कंट्रोल कंसिडरेशन क्या होता है कि एक बिजनेस होता है उसको कौन कंट्रोल करता है, ऑब्वियसली बात है मैनेजर। जो वहाँ के वो क्या होते हैं, मेंबर्स होते हैं, मैनेजर्स होते हैं। मैनेजर कौन होता है, कंपनी का मालिक कौन होता है, मालिक कौन होगा, कंपनी के मालिक होते हैं शेयर होल्डर्स। कौन होते हैं, शेयर होल्डर्स। ठीक है, अब कंपनी क्या चाहेगी कि कंपनी चाहती है कि मेरी कम, कम, एक मालिक क्या चाहेगा, मेरी कंपनी में कम, कम से कम वो कंट्रोल हो। अब कम से कम कंट्रोल हो तो शेयर्स को कम से कम इशू करेगा। क्यों शेयर्स इशू करेगा, मतलब कंपनी में ज़्यादा से ज़्यादा मालिक हो रहे हैं। अब ज़्यादा से ज़्यादा मालिक अगर वो कंट्रोल कम करवाना चाह रहा है तो क्या करेगा, शेयर्स को कम इशू करेगा। किसको इशू करेगा, बोरोड फंड को ज़्यादा से ज़्यादा इशू करेगा। ठीक है, ये होता है कंट्रोल कंसिडरेशन। और वो चाहता है कि कंपनी में ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल हो तो फिर क्या करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स को इशू करेगा, डिबेंचर्स को कम करेगा। ठीक है, ये एक, एक फैक्टर हो सकता है, इसको अफेक्ट करेगा। जो लास्ट क्या है, स्टेट ऑफ कैपिटल मार्केट। अब इसके अंदर क्या होता है, कैपिटल मार्केट का स्टेटस क्या है, उस, उस पर भी मतलब स्टेट क्या है उस पर भी इफेक्ट करेगा हमारा वर्किंग फाइनेंसिंग डिसीजन। जैसे the conditions in capital market also help in deciding the type of security to be raised. हमारी मार्केट के अंदर क्या कंडीशन चल रही है उस पर भी इफेक्ट करेगा। जैसे मैं बूम पीरियड की बात करूँ, बूम का मतलब होता है यहाँ पे इन्फ्लेशन के टाइम की बात हो रही है। It is easy to sell security. Inflation है, मार्केट में पैसा ज़्यादा है लोगों के पास, तो हम यहाँ क्या कर सकते हैं, इजीली सिक्योरिटीज़ को सेल कर सकते हैं। ठीक है, जब लोगों के पास पैसा ज़्यादा हो हम अपनी कंपनी के सिक्योरिटीज़ को इजीली सेल कर सकते हैं, लोग खरीद लेंगे, आसानी से खरीद लेंगे। ठीक है, मगर दूसरा अगर मैं रिसेशन के पीरियड या फिर उसके डिप्रेशन के पीरियड की बात करूँ, जहाँ जिसको हम डिफ्लेशन बोलते हैं, वहाँ पे उस केस में क्या होता है, अब लोगों के पास पैसा नहीं होता तो कंपनी क्या करती है, ज़्यादा से ज़्यादा बोरोड फंड को से इशू करके पैसा लेती है। ठीक है, ये कुछ फैक्टर हैं जो किसको अफेक्ट करते हैं, हमारे फाइनेंसिंग डिसीजंस को। ठीक है, अब एक लास्ट रह गया, वो है हमारा डिविडेंड डिसीजन। ओके, अब लास्ट टॉपिक है हमारा डिविडेंड डिसीजन। हमारा तीसरा इसका जो हमारा फाइनेंशियल डिसीजन होता है वो डिविडेंड डिसीजन। ठीक है, अब डिविडेंड डिसीजन क्या होता है, एक कंपनी का जो प्रॉफिट होता है, कौन सा क्या होता है, प्रॉफिट। प्रॉफिट कौन सा, आफ्टर टैक्स। प्रॉफिट भी कौन सा, आफ्टर टैक्स। वो दो पार्ट में बढ़ जाता है। एक या तो कंपनी क्या कर सकती है, उस प्रॉफिट को डिविडेंड के फॉर्म में किसको दे सकती है, शेयर होल्डर्स को दे सकती है, या फिर क्या कर सकती है, रिटेन कर सकती है, मतलब अपने पास रख के क्या कर सकती है, इन्वेस्टमेंट कर सकती है, आगे अपनी कंपनी के लिए क्या कर सकती है, इन्वेस्टमेंट कर सकती है। अब कंपनी के अंदर ना दो तरीके के लोग होते हैं। एक कौन से होते हैं, एक वो होते हैं जो, जैसे मैं बात करूँ उनकी, जैसे कई तरीके के लोग होते हैं, the profit of the firm, जैसे क्रेडिटर हो गए, एम्प्लॉय हो गए, शेयर होल्डर हो गए, डिबेंचर हो गए, ये सब क्या चाहते हैं, अपने प्रॉफिट में से अपना अपना हिस्सा चाहते हैं, ठीक है। तो <clears throat> कंपनी क्या करती है, इनको अपना अपना हिस्सा देती है। अब हिस्सा कैसे देती है, या तो डिविडेंड के फॉर्म में देगी या फिर क्या करेगी, उस पैसे को रिटेन करके रखेगी ग्रोथ, अपने बिजनेस के इन्वेस्टमेंट और ग्रोथ के लिए, ठीक है। अब देखते हैं डिविडेंड डिसीजंस को कौन-कौन से फैक्टर क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, ठीक है। ये होप ये इतना समझ में आएगा। डिविडेंड शेयर होल्डर्स को मिलता है, रिटेन अर्निंग क्या होती है, जो कंपनी अपने इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए पैसा मतलब बांट के डिविडेंड के तौर पे ना देके अपने पास रखती है, उसको हम क्या बोलते हैं, रिटेन अर्निंग कहते हैं। सिंपल। अब कौन-कौन से फैक्टर होते हैं जो होते हैं जो डिविडेंड डिसीजंस को अफेक्ट करते हैं, तो उनमें से पहला क्या है, अर्निंग्स। सबसे पहले क्या है, अर्निंग्स। ऑब्वियसली बात है, अगर कंपनी की अर्निंग ज़्यादा होंगी, अर्निंग अच्छी होगी तो क्या करेगी कंपनी, डिविडेंड के फॉर्म में ज़्यादा देगी, ठीक है। तो पहला फैक्टर क्या है जो उसको अफेक्ट करेगा, वो है अर्निंग्स। अगर कंपनी की अर्निंग्स ही नहीं तो डिविडेंड भी क्या देगी, ना मात्रा देगी, नहीं देगी, ठीक है। अगर अर्निंग अच्छी है तो डिविडेंड भी देगी। दूसरा फैक्टर क्या है इसको अफेक्ट करेगा, स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग, कि कंपनी की अर्निंग तो है, वो स्टेबिलिटी कैसी है, मतलब मान लो कि पाँच साल पहले भी प्रॉफिट हुआ था पाँच लाख का, इस चार साल पहले छः लाख का, तीन साल पहले सात लाख का, और उससे पहले दो साल पहले फिर छः लाख का, फिर अब सात लाख का हुआ, तो कंपनी की प्रॉफिट की स्टेबिलिटी क्या है, अब कंपनी की अर्निंग की स्टेबिलिटी है, मतलब कंपनी का तुम देख रहे हो कि प्रॉफिट होता जा रहा है, हर साल प्रॉफिट ही हो रहा है, तो वहाँ पे क्या होगा, उस केस में कंपनी क्या करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा डिविडेंड दे सकती है, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है, अगर अनफ्लक्चुएशन आ रही है प्रॉफिट्स के अंदर बहुत ज़्यादा, कभी लॉस हो जा रहा है बीच में कभी, या फिर फिर प्रॉफिट हो जा रहा है, लॉस हो जा रहा है, फिर प्रॉफिट हो जा रहा है, तो उस केस में कंपनी क्या करती है, कम से कम डिविडेंड देती है, ठीक है। अब मैं बात करूँ तीसरा जो इसको फैक्टर को अफेक्ट करेगा, फैक्टर्स जो इसको अफेक्ट करेगा डिविडेंड डिसीजन को, वो होता है स्टेबिलिटी ऑफ डिविडेंड। अब कई कंपनी ऐसी होती हैं जो अपने डिविडेंड्स डिविडेंड्स को स्टेबल रखती हैं, जैसे some companies follow a stable dividend policy. क्या करती है, स्टेबल डिविडेंड पॉलिसी को फॉलो करती हैं, ठीक है, ताकि उनके शेयर होल्डर्स के अंदर कैसा इंपैक्ट है, अच्छा इंपैक्ट है। मान मतलब वो हर साल क्या करती है, डिविडेंड डिक्लेयर करती करती है। अब जो कंपनी ऐसी है जो स्टेबल डिविडेंड पॉलिसी को फॉलो कर रही है, तो वो क्या करती है, डिविडेंड डिक्लेयर करती है ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, डिविडेंड के फॉर्म में देती है। और जो कंपनी ऐसा स्टेबिलिटी जिनकी मतलब नहीं करना चाह रही है डिविडेंड में, तो वो क्या करती है, रिटेन अर्निंग करती है, ठीक है। ये फैक्टर हो गया। एक क्या है, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़। अगर कंपनी को दिख रहा है कि फ्यूचर में हमें ग्रोथ हो सकती है, फ्यूचर में हमें क्या हो सकती है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ करे, अगर इन्वेस्टमेंट करके उनको ग्रोथ होगी, क्या होगी, इन्वेस्टमेंट करके ग्रोथ होगी, तो क्या करेगी, रिटेन अर्निंग करेगी, डिविडेंड नहीं देगी, ठीक है। या फिर अगला फैक्टर क्या हो सकता है, cash flow position. Dividend involve an outflow of cash. हमें पता है कि डिविडेंड क्या होता है, आउटफ्लो होता है, कैश का क्या होगा, आउटफ्लो, जब हम डिविडेंड देंगे तो availability of cash, enough cash is the company necessary for declaration of dividend by it. अगर कंपनी के पास कैश ही नहीं है तो डिविडेंड क्या देगी, ठीक है, डिविडेंड के फॉर्म में तो कुछ दे ही नहीं पाएगी। तो एक फैक्टर क्या होता है जो इसको अफेक्ट करेगा, कैश फ्लो पोजीशन। हमारी कैश फ्लो पोजीशन कैसी है, अगर हमारे पास कैश ही नहीं है तो हम डिविडेंड कहाँ से देंगे, ठीक है, समझ में आया। लास्ट uh, कुछ एक दो और रह गए, उसमें से एक है प्रेफरेंस ऑफ शेयर होल्डर्स। अब शेयर होल्डर्स जो होते हैं मालिक होते हैं कंपनी के, उनकी प्रेफरेंस भी सबसे इंपॉर्टेंट होती है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बेसिकली यही है, प्रेफरेंस ऑफ शेयर होल्डर। अगर शेयर होल्डर की प्रेफरेंस है कि जैसे their preference should be given due consideration by the management और the directors of the company. Generally it is observe that retired share holders और पुअर और middle class investors expect regular और स्टेबल अमाउंट ऑफ डिविडेंड, ठीक है। जैसे हमारे कौन से शेयर होते हैं, शेयर होल्डर होते हैं जो रिटायर्ड हो चुके हैं, ठीक है, जो पुअर हैं या फिर मिडिल क्लास इन्वेस्टर हैं, तो वो क्या चाहते हैं कि स्टेबल अमाउंट ऑफ डिविडेंड हर साल चाहते हैं, ठीक है। मगर कुछ ऐसे शेयर होल्डर होते हैं जो यंग होते हैं, रिच होते हैं, वो क्या प्रेफर करते हैं, कैपिटल गेन। वो क्या प्रेफर करते हैं, कैपिटल गेन। तो वो क्या चाहते हैं कि हमारे, हमारा पैसा क्या हो, कंपनी के पास रहे, रिटेन अर्निंग के फॉर्म में वो कंपनी क्या करते रहे, उसको इन्वेस्ट करती रहे, ताकि उनको फ्यूचर में गेन हो, ताकि उनको फ्यूचर में गेन हो। तो एक फैक्टर ये तो ये हो सकता है जिसको अफेक्ट करेगा। क्या पहला मैं बोला कि जो हमारे कौन से इन्वेस्टर होते हैं, जो हमारे रिटायर्ड इन्वेस्टर या फिर पुअर या फिर मिडिल क्लास इन्वेस्टर होते हैं, वो क्या चाहते हैं, डिविडेंड चाहते हैं। और जो हमारे यंग इन्वेस्टर होते हैं, रिच इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर होते हैं, वो क्या चाहते हैं, रिटेन अर्निंग चाहते हैं, ठीक है, ताकि उनके फ्यूचर में ग्रोथ हो। अगला है टैक्सेशन पॉलिसी। अब टैक्सेशन पॉलिसी से मेरा मतलब है कि the rate of dividend also depend upon the taxation of the government, ठीक है। टैक्स कौन लगाता है, गवर्नमेंट लगाती है। Under present taxation system dividend is <clears throat> dividend income is tax free. अगर मैं आज के टाइम की बात करूँ, जो डिविडेंड इनकम होती है वो क्या है, टैक्स फ्री है, ठीक है। तो उसका पैसा बेसिकली दे कौन रहा है, उसका टैक्स, अब यार फ्री की इनकम तो कोई नहीं देगा ना, तो जो उसका टैक्स है वो कौन दे रहा है, कंपनी खुद दे दे रही है। कंपनी कौन क्या कर रही है, खुद दे दे रही है। उसका टैक्स कंपनी काट के फिर हमें दे रही है, ताकि हमें उसका कोई पैसा ना देना पड़े दोबारा से, ठीक है। तो अब ऐसा होगा, मान लो कि गवर्नमेंट ने क्या करा कि डिविडेंड पे टैक्स बढ़ा दिया, तो मतलब बेसिकली कंपनी को ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ रहा है। अगर कंपनी ने टैक्स बढ़ा दिया, ओ सॉरी गवर्नमेंट ने टैक्स बढ़ा दिया, कंपनी को टैक्स पे करना पड़ रहा है, ठीक है, हमारा तो कुछ नहीं जा रहा ना, पे तो कंपनी को करना पड़ रहा है। तो जब कंपनी ज़्यादा टैक्स पे कर रही है तो कंपनी क्या करेगी, कंपनी चाहेगी मैं कम से कम डिविडेंड दूँ, और अगर डिविडेंड का टैक्स गवर्नमेंट ने कम कर दिया, कंपनी क्या करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा डिविडेंड देगी, ठीक है। एक फैक्टर हो सकता है जिसको इफेक्ट करेगा। लास्ट क्या है, लीगल कंस्ट्रेंट्स। उसमें क्या होता है, उसमें ये होता है कि मान लो कि कुछ कंपनीज एक्ट के प्रोविजन होते हैं, इनकम टैक्स एक्ट के प्रोविजन होते हैं, वो हमें फॉलो करने होते हैं, वो भी इसको क्या कर सकते हैं, अफेक्ट कर सकते हैं। और कुछ एक दो छोटे मोटे और बच गए हैं, वो ऐसे ही हैं बकवास से, तो वो ऐसे कुछ काम के नहीं है। तो यही थे हमारे कुछ खास जो हमारे फैक्टर्स थे, या फिर हमारे जो फैक्टर है जो हमारे किसको अफेक्ट करते हैं, डिसीजन मेकिंग को अफेक्ट करते हैं। और जो डिसीजन मेकिंग हमने बताया कौन कौन से होते हैं, तीन होते हैं। तो जिनमें से पहला था इन्वेस्टमेंट डिसीजन, दूसरा था फाइनेंसिंग डिसीजन, तीसरा था डिविडेंड डिसीजन। होप आप लोगों को ये सब समझ में आया होगा। अब आगे का पार्ट हम अगले पार्ट में करेंगे, आगे के जो बचे हुए टॉपिक्स हैं अगले पार्ट में करेंगे। Thank you guys.